नमस्कार मित्रों, punneit astrology hindi के अगले वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। शुक्र का गोचर वृश्चिक राशि में 11 दिसंबर को होने वाला है और हम जानेंगे इस शुक्र के गोचर के फल के बारे में आपके लिए। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको मिले पूरी जानकारी इस गोचर फल के बारे में। आप इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें ताकि आपको मिले मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन। बेल आइकन दबाएं ज़रूर और अगर मुझे सोशल मीडिया में फॉलो करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए हैं, उन्हें आप फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं शुक्र के गोचर फल के बारे में वृश्चिक राशि में। शुक्र प्रेम के ग्रह हैं। शुक्र एक ग्रह हैं जो विवाह संबंधी सुख को दर्शाते हैं, लग्जरी को दर्शाते हैं, ग्लैमर को दर्शाते हैं। ये वृश्चिक राशि में जब जाते हैं तो ये कामुक हो जाते हैं। मंगल की राशि है वृश्चिक राशि, अष्टम भाव की राशि है। शुक्र वहां जाके गूढ़ विद्या में पारंगत हो जाते हैं। आपको एक, एक ऐसी औषधि देते हैं जीवन में, एक ऐसे नए आयाम को खोल देते हैं जिसमें आप अपने जीवन को वहाँ ले जा सकते हैं जहाँ अलग प्लैनेट के ट्रांजिट्स में पॉसिबल नहीं है। वीनस लेकिन यहाँ पे केतु के साथ आते हैं। यहाँ पे वृश्चिक राशि के साथ शुक्र की बाकी राशियों के संबंध के बारे में थोड़ा ये चर्चा करते हैं। शुक्र की एक राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि कंफर्ट की राशि है, वृषभ राशि रिसोर्स की राशि है, कुटुंब भाव को दर्शाती है, फैमिली। दूसरी राशि तुला राशि। तुला राशि दर्शाती है विवाह, बिजनेस, पब्लिक के बारे में आपका क्या परसेप्शन है, ये दर्शाती है तुला राशि। वृश्चिक की अगर बात करें तो वो वृषभ राशि से सप्तम है और तुला राशि से द्वितीय है। सप्तम का क्या संबंध है? सप्तम भाव की राशि जो होती है, जो अपने से सप्तम हो जाती है, वो उससे विपरीत होती है, 180 डिग्री ऑपोजिट। जैसे वृषभ जो राशि है वो शुक्र की अपनी राशि है, वो रिसोर्स को दिखाती है, वो धन भाव को दिखाती है, वो कुटुंब को दिखाती है, वहीं वो ओपन रिलेशनशिप दिखाती है। वहीं वृश्चिक जो राशि है वो सीक्रेट रिलेशनशिप्स को दिखाती है, वो उसके ऑपोजिट है। वो उस धन को दिखाती है जो इन्वेस्ट करके आपकी नज़रों से ओझल हो जाए, सब हिडन हो जाए, ढक जाए, पर्दा पड़ा हो जिस पे ऐसे रिश्ते, पर्दे पड़े हों जिस पे ऐसे कर्म। ये शुक्र अष्टम भाव के दर्शाते हैं। यहाँ पे शुक्र सप्तम से द्वितीय हो जाते हैं, यानी गेन ऑफ मैरिज, ससुराल पक्ष को दिखाना, पत्नी की वाणी कैसी रहेगी वो दर्शाना, फैमिली में कैसा सौहार्द बनेगा, फैमिली लाइफ कैसी होगी, वैवाहिक सुख कैसा होगा, इस बात को दर्शाते हैं। यहाँ पे जब केतु के साथ वो मिलते हैं तो केतु थोड़ा कटिंग फोर्स है, केतु शुक्र को सुखा देते हैं, ड्राई कर देते हैं। केतु वैरागी हैं। केतु एक ऐसे ग्रह हैं जो आध्यात्मिक उन्नति की ओर लेके जाते हैं और शुक्र, शुक्र वैवाहिक वैवाहिक जीवन की ओर दर्शाते हैं। तो ये ऑपोजिट फोर्सेस जब मिलती हैं आपस में तो एक अजीब सा वैराग्य उत्पन्न होता है। कुछ लोगों के मन में विवाह जीवन से मन हट जाएगा, कुछ लोगों के मन में जो सीक्रेट रिलेशनशिप है वो भावनाएं खत्म हो जाएंगी, कुछ लोगों के मन में अचानक से जो कामुकता है वो वो लोप, उसका लोप हो जाएगा, वो गायब हो जाएगी और इंसान आध्यात्म की तरफ बढ़ने की चेष्टा करेगा। वो बात करेगा अपने गूढ़ विद्या के बारे में, वो बात करेगा उसने क्या सीखा क्या नहीं सीखा। साथ ही साथ अष्टम भाव दिखाता है आपके जमा धन को, इंश्योरेंस मनी को, पुराना पैसा जो मिल रहा है उसको, फैमिली से आ रही इनहेरिटेंस को। लेकिन जब केतु यहाँ पे जाते हैं तो डेफिनेटली वो उसको काट देते हैं। तो ऐसा आप ना करें कि अपने जमा धन को कहीं आप इन्वेस्ट करने के चक्कर में उसे गलत जगह इन्वेस्ट कर दें। किसी के चक्कर में आकर के आपने अपना पुराना पैसा किसी पे खर्च कर दिया, अननेसेसरली यहाँ पे एक्सपेंसेस के योग बनते हैं। तो साथ ही साथ यहाँ पे शुक्र ये भी दिखाते हैं कि आप गलत तरीके से खर्चा ना करें, इन्वेस्टमेंट बहुत सोच समझ के करें, धन की हानि होने की संभावना बन सकती है। खासकर अगर आपकी राशि मेष राशि है तो ये आपके लिए सबसे ज़्यादा प्रभावी होगा, क्योंकि शुक्र एक्चुअली में अष्टम भाव में चले जाएंगे। दूसरा धनु राशि वालों के लिए, क्योंकि धनु राशि वालों के लिए शुक्र की जो स्थिति है वो बारहवें में आ जाएगी, लेकिन बारहवें में आने के साथ साथ केतु के साथ बैठ जाने के कारण यहाँ पे धनु राशि वालों को थोड़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। विवाह में किसी भी तरह की डिस्टर्बेंस अगर आती है, बहुत छोटा ट्रांजिट है लेकिन मन को खट्टा कर सकता है, मन तोड़ सकता है, मन कट सकता है, किसी से गैप आ सकता है, रिश-, रिश्तों में दरार आ सकती है। तो ऐसे में आपको क्या करना है कि कोई डिसीजन नहीं लेना, किसी भी चीज़ के बारे में जज नहीं करना। मन अगर ख़राब हो रहा है तो शांत रहें, ध्यान करें, मेडिटेशन करें और भगवान शुक्र की, शुक्र के ग्रह की मंत्रों के जाप करें, भगवान महाविष्णु का जाप करें, भगवान श्री कृष्ण का जाप करें। अगर रिश्तों में थोड़ी दरार आ रही है तो थोड़ा चुप रह करके उसको चलाने की कोशिश करें और जब शुक्र धनु राशि में चले जाएं उसके बाद आप अपने फैसले लें। याद रखें कि जैसे ही शुक्र का गोचर वृश्चिक राशि में होता है, ग्रहण लगता है, सूर्य ग्रहण वृश्चिक राशि में, यानी कि ये बता रहा है कि आप अपने आप से प्रेम करना सीखें। किसी और से प्रेम करने से पहले खुद से प्रेम करना, ये शुक्र की वाणी है। शुक्र आपसे ये सिखाना चाह रहे हैं कि आप अपने आप से प्रेम करें, पहले अपने अंदर जाएं, अपने, अपने आप को देखें कि आपकी क्वालिटी कहाँ है, आप अपने आप को कहाँ से हटा के कहाँ पहुँचा सकते हैं, आप किस लेवल पे हैं लाइफ में, वहाँ से आप कैसे ऊपर जा सकते हैं। ये बातें देखनी है। सेल्फ डेवलपमेंट, पर्सनालिटी डेवलपमेंट, आपकी पूरी कायाकल्प हो सकती है शुक्र की इस छोटी सी 20-25 दिन की ट्रांजिट में। आप इसका भरपूर लाभ उठाने के लिए एक जो कार्य आपको करना है वो करना है आध्यात्म, आत्म अध्ययन।
अंतर त्राटक, अपने आप को देखना है, दूसरों को ना देखें, दूसरे क्या कह रहे हैं उसकी बातों से आप अफेक्टेड ना हो और अपने आप को देखें, इससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। उम्मीद करता हूँ इस ट्रांजिट का भरपूर फ़ायदा उठाएंगे। मैं आपका होस्ट punneit इस तरह के बहुत सारे वीडियोस लाता रहूँगा आपके सामने। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।